Legends का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Legends का कई तरीके से इस्तेमाल किया जाता है और Legends जो है वो लेजेंड का प्लूरल होता है और लेजेंड के बहुत सारे मतलब निकलते हैं। तो लेजेंड का मतलब होता है दंत कथा, उपाख्यान, दिग्गज। दिग्गज का मतलब होता है कि जैसे कोई बहुत बड़ा नेता होता है तो उसे हम कहते हैं वो दिग्गज नेता है, या कोई बहुत बड़ा कलाकार है तो उसे हम दिग्गज कलाकार कहते हैं, यानी कि जिसका कद बड़ा हो। कद बड़ा मतलब कि हाइट में कद बड़ा नहीं, उसके गुणों में उसका कद बड़ा हो। अनुश्रुति, कहावत, आख्यान, रिवायत, पौराणिक कथा, संकेतिका, झूठी कहानी, प्रसिद्ध व्यक्ति, प्रसिद्ध व्यक्ति को भी लेजेंड कहा जाता है। और इसके अलावा दिव्य चरित्र, यानी कि जिसका चरित्र बहुत महान होता है, दिव्य होता है, उसे भी हम लेजेंड कहते हैं और एक से ज़्यादा को Legends कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि दोनों पुरुष या दोनों लोग अपने समय के प्रसिद्ध व्यक्ति थे, तो आप कहेंगे both men were legends in their own time. Both men were legends in their own time. या अगर आप ये कहना चाहें कि कभी-कभी प्रकृति प्राचीन किंवदंतियों की तरह ही अजीब होती है, तो आप कहेंगे sometimes nature is just as strange as ancient legends. Sometimes nature is just as strange as ancient legends. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह नृत्य कई हिंदू किंवदंतियों पर आधारित था, तो आप कहेंगे the dance was based on several Hindu legends. The dance was based on several Hindu legends.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।